नमस्कार दोस्तों, मैं मनसाराम वर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने channel SM STUDY GURU पर। Railway NTPC 15 March 2nd shift का एग्जाम समाप्त हो चुका है और मैक्सिमम सही प्रश्नों के साथ मैं आ चुका हूं। तो डिस्कस करेंगे सभी क्वेश्चंस, 100% सही क्वेश्चन ही हैं जो कैंडिडेट के द्वारा बताए गए हैं, तो सभी क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ सब्जेक्ट वाइज भी एनालिसिस करेंगे कि किस सब्जेक्ट में क्या चेंजेस देखने को मिले हैं। तो स्टार्ट करते हैं अपने पहले प्रश्न से। उससे पहले मैं बता देता हूं कि जिनका भी एग्जाम हो जा रहा है वो कट ऑफ का वीडियो देख सकते हैं। हर एक पैरामीटर को ध्यान में रखते हुए कट ऑफ का वीडियो दिया जा चुका है। आप एक बार प्लेलिस्ट में जाइए, सब कुछ आपको वहां पे मिल जाएगा। तो पहला प्रश्न आज की शिफ्ट में देखने को मिला है। क्वेश्चन पूछा गया है येलो स्टोन नेशनल पार्क कहाँ पे है? तो ये अमेरिका इसका सही आंसर हो जाएगा। तो अमेरिका इसका सही आंसर जिन्होंने किया होगा उनका सही होगा बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखने क्वेश्चन था काकरापार पावर प्लांट कहाँ पे है? तो गुजरात इसका सही आंसर हो जाएगा, गुजरात। नेक्स्ट क्वेश्चन देखने को मिला है कि असहयोग आंदोलन में गांधी जी को जेल भेज दिया गया था, तब वकील कौन था? तो वकील यहाँ पे चितरंजन दास ने वकालत उस टाइम छोड़ी थी। तो क्वेश्चन कुछ क्लियर नहीं हो पाया है, लेकिन हमारे ख्याल से चितरंजन दास से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया होगा, क्योंकि वहाँ पे यही प्रसिद्ध हुए थे और इन्होंने वकालत छोड़ दी थी। अगर बात करें असहयोग आंदोलन कब हुआ, तो 1920 से 1922 तक। नेक्स्ट क्वेश्चन जो रिपीटेड क्वेश्चन है, चंपारण आंदोलन किससे संबंधित है? तो नील की खेती से संबंधित है और गांधी जी ने इसी आंदोलन में पार्टिसिपेट किया था फर्स्ट टाइम। तो यहाँ पे 1917 में हुआ था चंपारण आंदोलन। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है इंडिया विंस फ्रीडम, इस बुक के राइटर को पूछा गया है, तो अबुल कलाम आज़ाद इसका सही आंसर होगा। यहीं पे अगर पूछा जाता कि विंग्स ऑफ फायर किसकी रचना है, तो एपीजे अब्दुल कलाम की रचना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है श्रेयस योजना, श्रेयस योजना 2021 से पूछा गया है क्वेश्चन। तो इसका संबंध है अप्रेंटिस और स्किल्स, यानी कि जो युवा हैं, जो पढ़े लिखे हैं, उनको अप्रेंटिस और स्किल्स के द्वारा रोजगार प्रदान करना श्रेयस योजना में दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, क्वेश्चन है कि 2022 में एशियन खेल कहाँ पे होंगे? तो हांगझाऊ चीन इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि पद्मनाभ स्वामी मंदिर कहाँ पे है? तो केरल इसका सही आंसर होगा और विष्णु जी को समर्पित है ये मंदिर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गोलकुंडा किला जो है कहाँ पे है? तो हैदराबाद तेलंगाना में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि सीपीयू की स्पीड किसमें मापते हैं? तो मेगाहर्ट्ज और गीगाहर्ट्ज में सीपीयू की स्पीड मापी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि आर्टिकल 21 जीवन एवं व्यक्तिगत स्वतंत्रता का अधिकार रिलेटेड है और इक्यावन ए पूछा गया था, तो इसमें मौलिक कर्तव्य दिए गए हैं। तो इस प्रकार मैक्सिमम क्वेश्चन जो रिपीटेड क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं, आप एक बार प्लेलिस्ट में जाइए, वहां पे जितनी भी शिफ्टों का एनालिसिस करवाया जा चुका है आप उसका फायदा जरूर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है क्वेश्चन पूछा गया है कि दाब का मात्रक कौन है, तो दाब का मात्रक पास्कल हो जाएगा और यहीं पे अगर न्यूटन पर मीटर स्क्वायर भी दिया गया होगा ऑप्शन में तो भी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, क्वेश्चन था कि फ्लोरीन किसका अयस्क है, इस टाइप का कुछ क्वेश्चन पूछा गया था, क्वेश्चन क्लियर नहीं हो पाया है। जिन कैंडिडेट ने एग्जाम दिया है तो प्लीज कमेंट करके जरूर बता दें क्वेश्चन क्या था। इनमें से कौन सब्लिमेशन करता है, यानी ऊर्ध्वपातन की क्रिया किसमें होती है, तो इस इसके जो ऑप्शन होंगे आप लोगों को पता होंगे। अगर हम बात करें तो कपूर, नेफ्थलीन, अमोनियम क्लोराइड और एंथ्रासीन, इसमें सब्लिमेशन की प्रक्रिया होती है। बाकी ऑप्शन में शायद कैंडिडेट ने बताया कि आयोडीन भी दिया गया था, तो आप लोग ऑप्शन बता सकते हैं। बाकी अगर इनमें से कोई रहा होगा तो ये आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि लेड किसमें पाया जाता है, ऑप्शन में गैलेना था तो गैलेना इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि कॉप 25 यानी कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी 25 कहाँ आयोजित किया गया, तो 2 से 13 दिसंबर 2019 को स्पेन मैड्रिड, स्पेन मैड्रिड में आयोजन हुआ, तो इसका सही आंसर स्पेन मैड्रिड हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि यूएनओ के ब्रांड एम्बेसडर कौन है, तो अशोक अमृतराज इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया बीईएल यानी भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड का हेडक्वार्टर कहाँ पे है, तो बेंगलुरु इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि नाबार्ड की स्थापना, नाबार्ड की स्थापना 19 जुलाई 1982 को हुई और इसका अगर सीईओ पूछा जाए तो गोविंदा राजलू चिंताला इसके सीईओ हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है महाराष्ट्र से कौन सा राज्य नहीं लगता है, तो गुजरात, एमपी, कर्नाटक, छत्तीसगढ़ और तेलंगाना ये महाराष्ट्र के बॉर्डर से लगते हैं। बाकी ऑप्शन में जो दिया रहा हो वही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि किस राज्य में अभी तक राष्ट्रपति शासन नहीं लगा है एक भी बार, तो छत्तीसगढ़ और तेलंगाना में नहीं लगा है, तो ऑप्शन में दोनों में से एक दिया रहा होगा वही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, क्वेश्चन है कि एंटी टैंक मिसाइल कौन सी है, तो नाग, हेलेना और अमोघ ये तीन जो है एंटी टैंक मिसाइल हैं। बाकी ऑप्शन में जो फोर्थ नंबर दिया रहा होगा वही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पे बाइट का आविष्कारक पूछा गया था, तो आप इसका आंसर कमेंट में जरूर बताएं। और जिन्होंने भी एग्जाम दिया है, जितने भी क्वेश्चन बताए जा रहे हैं उनके अलावा अगर आपको क्वेश्चन याद है तो प्लीज़ कमेंट में आप बताइए कि आपने कितना अटेम्प्ट किया है और कोई भी और क्वेश्चन आपको याद है तो आप जरूर लिखिए कमेंट में। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि परम 8000 किस वर्ष बना, तो 1991 में बना और ये इंडिया का फर्स्ट सुपर कंप्यूटर जो है, है परम 8000। नेक्स्ट क्वेश्चन है करो या मरो का नारा किसने दिया, तो महात्मा गांधी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया सेफ्टी वॉल थ्योरी किसने दी है, तो लॉर्ड डफरिन इसका सही आंसर हो जाएगा। यहीं पे अगर हम लेवल की बात करें तो आज की शिफ्ट में कुछ नया देखने को नहीं मिला है। बाकी यहाँ पे मैथ की बात करते हैं, मैथ में यहाँ पे एक क्वेश्चन देखने को मिला था कि प्रथम दस संख्याओं के वर्गों का माध्य क्या होगा, यानी मीन से दो क्वेश्चन आए थे जो कि इजी क्वेश्चन कैंडिडेट के द्वारा बताए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन प्रॉफिट लॉस से यहाँ पे बात करें तो इजी क्वेश्चन आए थे, दो क्वेश्चन आए थे। ट्रिग्नोमेट्री से भी क्वेश्चन देखने को मिले हैं, सी I S I से दो क्वेश्चन आए हैं, H C F L C M से भी क्वेश्चन है और ratio, percentage, simplification, number system और ज्योमेट्री, इन सभी से क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो इनकी आप रिवीजन करके जाएं, अगर भविष्य में आपका एग्जाम है तो आप इनसे जरूर प्रैक्टिस करके जाएं। बाकी अगर रीजनिंग की बात करें तो यहाँ पे puzzle, sitting arrangement, series, blood relation और स्टेटमेंट कंक्लूजन और कोडिंग डिकोडिंग से मैक्सिमम क्वेश्चन देखने को मिले हैं, तो इनकी भी आप प्रैक्टिस करके जा सकते हैं। अगर हम यहाँ पे बात करें सब्जेक्ट वाइज तो जीएस का लेवल जो है इजी टू मॉडरेट देखने को मिला है। बाकी मैथ का लेवल इजी टू मॉडरेट था, रीजनिंग का भी लेवल इजी टू मॉडरेट था। ओवरऑल अगर पेपर की बात करें तो मॉडरेट लेवल का पेपर था। बाकी इस शिफ्ट में जिन्होंने एग्जाम दिया है अपने रिव्यू जरूर लिखें। मिलते हैं नेक्स्ट शिफ्ट के एनालिसिस के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।